बच्चों, संस्कृत के इस वीडियो में मैं सभी का स्वागत करती हूँ और आज हम लोग बकस्य प्रतिकारः का शेष जो प्रश्न था उसे पूरा करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने प्रश्न पूरा किया था, जिसमें कि प्रश्न था खाली जगह भरो, रिक्त स्थानानि पूर्यत, और इसके बाद मंजूषा से उचित शब्द चुनकर पूरा करना था और उच्चारणम कुरुत वाला प्रश्न था। और अब हम लोग जो है तीसरा प्रश्न करने जा रहे हैं, जिसमें लिखा है कि अधोलिखितानाम प्रश्नानाम उत्तरम लिखत, नीचे लिखे गए प्रश्नों का उत्तर लिखो। तो इसमें लिखत का अर्थ होता है लिखो। तो यहाँ पर हम लोग पहला प्रश्न देखेंगे कि इसमें क्या लिखा हुआ है। तो इसमें सबसे पहले प्रश्न पूछा गया है कि शृगालस्य, शृगालस्य षष्ठी विभक्ति एक वचन है, संबंध कारक यानी कि सियार का, मित्रम मित्र, कह आसीत, कह का अर्थ होता है कौन, आसीत मतलब था, यानी कि सियार का मित्र कौन था। तो यहाँ पर शृगालस्य मित्रम आसीत इतना तो प्रश्न में ही लिखा हुआ है और हमें कह का उत्तर ढूंढना है कौन। तो कौन का उत्तर है बकह। तो यहाँ पर ये नहीं लिखा है कि एक पदेन उत्तरत, अगर एक पदेन उत्तरत लिखा होता तो इसका उत्तर हम लोग एक पद में देते। और यहाँ पर लिखा है कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर लिखो, तो यहाँ पे हम लोग उत्तर पूरे वाक्य में लिखेंगे। तो इसमें जो है सबसे पहला इस क का उत्तर बनेगा शृगालस्य मित्रम बकः आसीत। तो सभी बच्चे ये पाठ निकाल लेंगे बकस्य प्रतिकारः। और इसमें जो है हम लोग तीसरा प्रश्न कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे प्रश्न तीन, यहाँ पे उत्तर तीन और सबसे पहले इसका क का करेंगे। और क का हम लोगों ने उत्तर ढूंढा है कि बकस्य मित्रम शृगालस्य मित्रम बकः आसीत। शृगालस्य, शृगालस्य मित्रम बकः आसीत, सियार का मित्र बकुला था। और जब भी वाक्य पूरा होता है तो इसमें पूर्ण विराम लगाया जाता है, और जब भी प्रश्न लिखते हैं या प्रश्न बनाते हैं तो उसमें प्रश्न चिन्ह लगाया जाता है, तभी प्रश्न पूरा होता है। और प्रश्न हमेशा वाक्य में बनता है, कभी भी कौन, कह, किम, कस्य किमर्थम, इन सबसे प्रश्न, ये प्रश्नवाचक शब्द हैं, इनका प्रयोग हमें वाक्य में करके उससे प्रश्न बनाया जाता है। तो यहाँ पर अभी हम लोग को प्रश्नों का उत्तर लिखना है, इसलिए हम लोग यहाँ पर पहले क, तीसरे के क का उत्तर लिखे, शृगालस्य मित्रम बकः आसीत्। इसका अर्थ हुआ कि सियार का मित्र बगुला था। अब हम लोग दूसरा प्रश्न देखेंगे। यहाँ पे अस्ति आसीत शब्द जो है वो लंग लकार का है, था के लिए इसका प्रयोग होता है एक वचन में। तो यहाँ पर हम लोग अब प्रश्न तीसरे का ख पढ़ने जा रहे हैं और तीसरे के ख में लिखा है कि स्थालितः कः भोजनम न अखादत। स्थालितः यानी कि थाली में, स्थालितः का अर्थ होता है, वैसे स्थालिका कहते हैं और यहाँ पे स्थालिता है थाली में। कह मतलब कौन, ये पुल्लिंग का है, कौन, भोजनम, भोजनम में द्वितीया विभक्ति है, कर्म कारक है, भोजन, न, न मतलब नहीं, अखादत, अखादत मतलब खाया, तो किसने भोजन नहीं खाया। अखादत जो यहाँ पे रूप है ये प्रथम पुरुष एक वचन का है और ये भूतकाल में प्रयोग किए जाने वाले लकार लंग लकार का प्रथम पुरुष का एक वचन का रूप है। जैसे पठ धातु से अपठत बनता है और खाद धातु से अखादत बनता है। इसमें जो है इसी तरह से लिख धातु से अलिखत बनता है। तो यहाँ पर हम लोग इस शब्द का पहचान भी किए कि अखादत मतलब खाया, खा खा चुका। तो स्थालितः थाली में कह मतलब कौन भोजन नहीं खाया। तो थाली में बगुला, बकह, बगुला को बकह कहते हैं। अगर कहानी समझ में आई है तो हम लोग इसे समझ सकते हैं कि बकह यानी बगुले ने थाली से भोजन नहीं खाया। तो इसका उत्तर अब बनेगा स्थालितः और कह जो प्रश्नवाचक शब्द है इसकी जगह पर हम लोग बकह शब्द को लिखेंगे। तो इसमें हम लोग इसका उत्तर बनाएंगे कि स्थालितः बकः भोज भोजनम न अखादत। तो यहाँ पे ख का उत्तर हो जाएगा स्थालितः बकः भोजनम न अखादत।
अब जो है यहाँ पर ये उत्तर बन गया और इसमें सभी बच्चे देख रहे होंगे कि ये शब्द केवल बका को छोड़कर बाकी सारे शब्द प्रश्न में लिखे हुए हैं। केवल प्रश्नवाचक चिन्ह, प्रश्न चिन्ह को हटाकर उसकी जगह पर पूर्ण विराम लगाते हैं। बिना पूर्ण विराम लगाए वाक्य पूरा नहीं होता है। ये नियम है कि जहाँ पर वाक्य पूरा होता है वहाँ पे जैसे इंग्लिश में फुल स्टॉप लगाया जाता है, वैसे ही संस्कृत में पूर्ण विराम लगाते हैं, खड़ी पाई जिसे बहुत बोल, बोलते हैं आम बोलचाल में। और अब हम लोग यहाँ पे करेंगे तीसरा प्रश्न ग, और ग में हम लोग देखेंगे कि क्या पूछा जा रहा है। तो ग में पूछा गया है कि बकः शृगालाय, बगुला शृगालाय, श्रृगाल यानी सियार के लिए यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग है, और शृगालाय यानी सियार के लिए भोजने, यहाँ पे सप्तमी विभक्ति एक वचन है, अधिकरण कारक, और अधिकरण कारक का कारक चिन्ह होता है में पर, तो भोजने यानी भोजन में। ये यहाँ पे सभी बच्चे अगर ध्यान से सुनेंगे तो उन्हें विभक्ति का प्रयोग समझ में आएगा कि किस तरह से संस्कृत में अलग-अलग अर्थ में विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे भोजने जो है वो सप्तमी विभक्ति एक वचन है भोजन में, किम यानी क्या, अयच्छत मतलब दिया, तो अयच्छत जो है वो लंग लकार का रूप है और प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। तो बकुला सियार के लिए वो भी खीर ही खिलाता है और खीर को संस्कृत में बोलते हैं क्षीरोदनम। तो यहाँ किम यानी क्या, तो क्या का आंसर है क्षीरोदनम, और बाकी वाक्य से हम लोग लिखेंगे। तो इसका उत्तर हो जाएगा बकः शृगालाय, सियार के लिए, यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति हो गया, सियार के लिए भोजने। अब यहाँ भोजन में जिस जैसे जैसे हमें आवश्यकता होती है वैसे वैसे विभक्ति का प्रयोग वाक्य में होता है। शृगालाय भोजने क्षीरोदनम अयच्छत, क्षीरोदनम, क्षीरोदनम अयच्छत, अयच्छत मतलब दिया, अयच्छत, और पूर्ण विराम ज़रूर लगाएंगे। और यहाँ पर हलंत और विसर्ग का ध्यान देना है, क्योंकि अगर जो है ये एक हलंत नहीं लगाने से ये मध्यम पुरुष जो है बहुवचन का रूप बन जाता है और इसी तरह से विसर्ग नहीं लगाने से एक वचन का रूप बन जाता है। तो इसका बहुत महत्व है और इसका ध्यान देना चाहिए। भोजने शिरोदनम अयच्छत, बकः शृगालाय भोजने शिरोदनम अयच्छत। बकुले ने श्रृगाल के लिए, सियार के लिए भोजन में शिरोदनम यानी खीर, अयच्छत मतलब दिया। तो ये उत्तर हो गया ग का। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे घ। घ में बहुत बच्चे घ, ध और द्य इन सबका अंतर नहीं समझते हैं। जो घ होता है, इस घ का प्रयोग घड़ी के लिए किया जाता है और इस ध का प्रयोग, ये जो ध है, ये ध का प्रयोग धनुष, यहाँ पर धनुष के लिए, इसका उच्चारण बदल जाता है। घ घड़ी, ध धनुष और द्य, ये द्य है, इसमें आधा द, इसमें जो है इसको इस तरह से भी लिखते हैं द्य। हिंदी में आजकल इसी का प्रयोग ज़्यादा हो रहा है, लेकिन संस्कृत में अभी भी इस द्य का प्रयोग होता है। तो यह ये द्य जिससे कि बनता है विद्या, विद्या, विद्यालय, विद्यार्थी। लेकिन बच्चे क्या लिखते हैं, इसकी जगह पे ध लिख देते हैं और बन जाता है विधा, विधार्थी। तो इसमें उच्चारण का ध्यान देना चाहिए कि यहाँ पे हम विद्या बोल रहे हैं तो उसमें द और य आता है और उसे इस तरह से लिखते हैं। ये घ की तरह ही बनता है, लेकिन इसमें ऊपर छोटी सी लाइन खींचते हैं, छोटी सी लाइन खींचकर तब इसे लिखा जाता है। तो बच्चे उम्मीद है कि इसको ध्यान में रखेंगे। और संस्कृत में इस दय का बहुत प्रयोग होता है, तो इसमें गलती होने से शब्द जो है वो निरर्थक शब्द हो जाता है, उस वो सार्थक शब्द नहीं रहता। तो यहाँ पे घ प्रश्न हम लोग करने जा रहे थे, तो इसलिए हमने ये बता दिया कि इन तीनों का अंतर समझ के शब्द लिखा करें बच्चे। और अब हम लोग करेंगे घ, जिसमें पूछा है कि श्रृगाल, श्रृगालस्य स्वभाव, सियार का स्वभाव कीदृशः भवति, कैसा होता है। सियार का स्वभाव कीदृशः भवति, कैसा होता है। तो यहाँ पर ये शब्द आया था कि श्रृगालस्य व्यवहार कुटिलं भवति। कुटिलेन स्वभावेन, ये पाठ में शुरू से आया था। यहाँ पे जब वो बकुले को अपने घर बुलाता है तो वह देखता है कि कुटिल स्वभावः शृगालः, कुटिल स्वभाव वाला सियार। तो यहाँ पर सियार का स्वभाव कैसा था? तो कुटिलः, कुटिल था। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि सभी प्रश्न में जितने भी यहाँ पे पद आए हैं उसमें कीदृशः का अर्थ है कैसा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कुटिलः, टेढ़ा स्वभाव था। तो इसका उत्तर हो जाएगा शृगालस्य स्वभावः कुटिलः भवति। यहाँ पर शृगालस्य स्वभावः कुटिलः भवति। तो यहाँ पे हम लोग कुटिलः लिखेंगे और इसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरह से विभक्ति का प्रयोग हुआ है। यहाँ पे शृगालस्य, शृगालस्य यहाँ भी आया, षष्ठी विभक्ति एक वचन। सियार का मित्र यानी मित्र कौन था? तो इसका उत्तर है सियार का मित्र बकुला था। शृगालस्य स्वभावः, सियार का स्वभाव कीदृशः भवति, कैसा होता है। भवति मतलब होता है। तो यहाँ पर हम लोग उत्तर लिखे हैं कि शृगालस्य स्वभावः कुटिलः भवति। और अब हम लोग ये चार प्रश्न पूरा हो गया प्रश्न तीन का। और आगे हम लोग देखते हैं कि क्या प्रश्न दिया है। चौथा प्रश्न, इसमें विलोम पद पूछा गया है और देखते हैं कि प्रश्न के रूप में इसे कैसे लिखा गया है। पाठात, पाठात में पंचमी विभक्ति एक वचन है। पाठ से पदानि चित्वा, पदों को चुनकर, पदों को जब मूल शब्द होता है तो वो शब्द कहलाता है, जब उसमें विभक्ति लग जाती है तो वो पद कहलाता है। तो यहाँ पर पदानि चित्वा, पदों को चुनकर, अधोलिखिता नाम, अधोलिखित का मतलब होता है नीचे लिखे हुए, जैसे कि हम लोग हिंदी में प्रयोग करते हैं निम्नलिखित, तो यहाँ पर अधोलिखित का अर्थ है नीचे लिखे हुए विलोम पदानी, विलोम पदों को पाठ से चुनकर लिखत मतलब लिखो। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पहला शब्द एक यथा लिखा है, यथा का अर्थ होता है जैसे, तो यहाँ पर उदाहरण के लिए एक लिख के बताया गया है, वैसे ही सब लिखना है। और इस तरह का प्रश्न जब भी पूछा जाता है, इस, इस तरह का प्रश्न जब भी पूछा जाता है, जैसे कि विलोम पद लिखो या समानार्थक शब्द लिखो या पर्यायवाची लिखो, तो इन सब में हमेशा जिस शब्द का हमें लिखना है, विलोम, समानार्थक या पर्यायवाची, जिस भी शब्द का हमें लिखना है तो उसमें जो है हम लोग सबसे पहले वो शब्द लिखेंगे कि जिसका हमको पर्यायवाची या विलोम लिखना है। तो इस तरह से सबसे पहले यहाँ पे यथा मतलब जैसे शत्रु, शत्रु और इसका विलोम होता है, जैसे हिंदी में शत्रु का मित्र करते हैं और ये संस्कृत है, ये पद है, संस्कृत पद है, तो इसमें शत्रु और मित्रम, तो यहाँ पे मित्रम हो जाएगा। और अब जो है हम लोग यहाँ पे दिए हुए शब्दों का खोजेंगे कि इसमें क्या लिखा हुआ है। तो इसमें हम लोग सबसे पहले देखते हैं सुखदम। तो सुखदम, सुख का दुख होता है तो सुखदम का दुखदम होगा। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहला करेंगे चौथे का उत्तर चार। सबसे पहले सुखदम लिखा हुआ है, सुखदम, तो इसका हो जाएगा दुखदम। और फिर है यहाँ पे शत्रुता। यहाँ पे हम लोग जिस तरह से किताब में दिया वैसे ही लिख लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें सबसे पहले इधर लिखा हुआ है, हम लोग पहला यहाँ पे करेंगे सुखदम का दुखदम, सुखदम और इसका हो गया दुखदम। और अब हम लोग इसके आगे जो शब्द लिखा हुआ है दुर्व्यवहार, उसका हो जाएगा दुर्व्यवहार सद्व्यवहार। तो यहाँ पे हम लोग एक लाइन खींच दे रहे हैं ताकि इसके आगे का लिख दें दुर्व्यवहार, इसका हो जाएगा सद्व्यवहार, विसर्ग आएगा दोनों में। तो दुर्व्यवहार सद्व्यवहार। और अब हम लोग उसके नीचे चलते हैं शत्रुता। शत्रु का मित्र होता है तो शत्रुता का मित्रता, तो यहाँ पे शत्रुता और इसका हो जाएगा मित्रता। और इसी तरह से उसके आगे दिया है सायम। सायम का अर्थ होता है शाम को, संध्या, सायं मतलब शाम और इसका हो जाएगा प्रातः। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे सायं का प्रातः। जैसे हिंदी में सुबह का शाम होता है तो यहाँ सायं का प्रातः, और ये दोनों ही तरफ से लिखा जाता जा सकता है। जैसे प्रातः, प्रातः अगर इधर लिखा है तो प्रातः का सायं हो जाएगा, पहले सायं लिखा है तो उसका प्रातः हो जाएगा। और अब हम लोग यहाँ पे तीसरा, यहाँ नीचे वाली लाइन करेंगे अप्रसन्न। प्रसन्न का अर्थ होता है खुश रहना, प्रसन्न होना, खुश होना। और यहाँ पे प्रसन्न, अप्रसन्न लिखा है तो इसका हो जाएगा प्रसन्न। अप्र, अ लग गया है, इसका मतलब कि जो खुश नहीं है, जो प्रसन्न नहीं है, तो अप्रसन्न का हो जाएगा प्रसन्न। तो यहाँ पे प्रसन्न हो जाएगा। केवल अ हटा देना है, अ लगाकर भी बहुत सारे विलोम बनते हैं। और अब इसके बाद असमर्थ। समर्थ का मतलब होता है जो उस चीज़ को, कोई भी कार्य हो उसको कर सके, और असमर्थ मतलब जो समर्थ ना हो। तो यहाँ पे शब्द हम लोग को दिया गया है असमर्थ, तो इसे हम पहले लिखेंगे। और यही तरीका है उत्तर लिखने का। और कभी-कभी बच्चे जो है वो केवल आंसर वाला लिख देते हैं, इधर का शब्द पद नहीं लिखते हैं, तो इससे पता नहीं चलता है कि किस पद का उन्होंने ये उत्तर लिखा है। तो जब भी इस तरह का प्रश्न आए तो पहला शब्द को लिख लेना चाहिए, फिर उसके आगे सही उत्तर लिखते जाना चाहिए। तो इससे कोई भी शब्द छूटता नहीं है और रिवाइज़ करने में भी आसानी होती है। तो असमर्थ में से अ हटा देंगे तो समर्थ उसका विलोम बन जाएगा। तो इसका अर्थ हो गया, विलोम हो गया अ, असमर्थ का समर्थ। तो ये प्रश्न हम लोगों ने पूरा कर लिया। और अब हम लोग करने जा रहे हैं पांचवा प्रश्न, जिसमें कि कहानी दी हुई है। और ये कहानी सभी बच्चे जो चित्र देख रहे होंगे वो समझ रहे होंगे कि ये कौन सी कहानी है और ये संस्कृत में लिखी हुई है, तो पढ़ने में समझने में बहुत अच्छा भी लगेगा। तो हिंदी और इंग्लिश में बच्चों ने बहुत कहानियाँ पढ़ी होंगी और छोटे बच्चे ये कहानी सभी जानते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इस कहानी को जो खाली जगह दिया हुआ है उसको पूरा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग प्रश्न को समझेंगे कि इसमें क्या पूछा गया है। तो यहाँ पे हम लोग प्रश्न पाँच करने जा रहे हैं।
प्रश्न पाँच, और इसमें एक अनुच्छेद लिखा हुआ है, कहानी संक्षेप में लिखी हुई है और उस कहानी को हम लोगों को पूरा करना है। और यहाँ मंजूषा में कई पद दिए हुए हैं। तो प्रश्न लिखा है, मंजूषातः समुचित पदानि चित्वा कथां पूरयत। सही पद चुनकर, समुचित का अर्थ है उचित पद चुनकर कथाम यानी कहानी को पूरियत मतलब पूरा करें। तो इसमें सबसे पहले जो ऊपर बॉक्स में शब्द दिया है मंजूषा में, उसको हम लोग अर्थ समझ लेंगे ताकि कहानी में उसे हम लिखते चलेंगे। तो यहाँ पे जो पहले खाली जगह में आएगा यहाँ पर लिखा जाएगा, फिर दूसरे खाली जगह में उसके नीचे, फिर ऐसे ऐसे करके हम लोग सारे शब्दों को लिखेंगे। इसमें जो सबसे पहला शब्द दिया है उसका मतलब है मनोरथैः। पहला है मनोरथैः यानी कि मन में, मनोरथैः मन में, और सोचने से, केवल मन में सोचने से। पिपासितः, पिपासितः मतलब प्यासा। जो बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं वो पहचान लेंगे कि कहाँ पे कौन सा शब्द आएगा। उपायम, उपाय। स्वल्पम, स्वल्पम का अर्थ होता है थोड़ा सा। पाषाणस्य, और पाषाण कहते हैं पत्थर को। तो यहाँ पे जो है पाषाण का अर्थ होता है पाषाणस्य यानी पत्थर को, पत्थर के। कार्याणि, कार्य। ऊपरी, ऊपरी का अर्थ है ऊपर। संतुष्ट, संतुष्ट होना। पातुम, पीने, पीकर। इतस्ततः, पातुम यानी पीने को, इतस्ततः इधर उधर। कुत्रापि, कुत्रापि में दो शब्द है, कुत्र और अपि, कुत्रापि। अब हम लोग एक एक वाक्य पढ़ेंगे और वहाँ पे जो शब्द आएगा वहाँ लिखा जाएगा। जैसे पहला शुरुआत किया गया इसमें, एकदा एकः काकः आसीत, एक बार एक कौवा था, तो क्या था? पिपासितः, प्यासा। तो पहला शब्द क्या भरा जाएगा? पिपासितः। तो पहला यहाँ पे शब्द आ गया पिपासितः। और अब हम लोग इसे खाली जगह में भरना है, और जब भी कहानी पूरी करने के लिए आता है तो पूरा वाक्य लिखना होता है, पूरा अनुच्छेद उसे लिखना है और खाली जगह में सही शब्द भरते जाना है। तो केवल एक शब्द लिखने से उत्तर पूरा नहीं होगा, इसके लिए पूरा वाक्य लिखना है और खाली जगह में इन शब्दों को भरना है और पूरा अनुच्छेद लिखना है, तभी आपकी कहानी पूरी होगी। केवल एक शब्द लिखने से वाक्य पूरा नहीं होगा, ये पूरा वाक्य लिखना है और इस शब्द को खाली जगह में लिखना है।
तो इतना सभी बच्चे समझ सकते हैं कि ये वाला शब्द पहले खाली जगह में लिखना है और आपको वो पूरा अनुच्छेद पूरा करना है। अब हम लोग दूसरी लाइन पढ़ेंगे। पहली लाइन का अर्थ हो गया, एक बार एक कौवा पिपासिता मतलब प्यासा था। सह जलम पातुम अभ्रमत। सह मतलब वह, जलम पातुम जल पीने के लिए, अभ्रमत मतलब घूम रहा था। कहाँ घूम रहा था? तो इसमें मंजूषा में दिया है इतस्ततः, इधर उधर। तो यहाँ पर दूसरा शब्द आ जाएगा इतस्ततः। इसको अलग करेंगे तो इतः और ततः शब्द पद बनेगा। इतः मतलब इधर, ततः मतलब उधर। इधर उधर वो कौवा जो है वो पानी पीने के लिए घूम रहा था। अभ्रमत, भ्रम धातु का अर्थ होता है घूमना। परम, परम मतलब परंतु, जलम न प्राप्नोत, प्राप्नोत मतलब प्राप्त हुआ, न मतलब न और जल मतलब पानी, परंतु पानी नहीं प्राप्त हुआ। कहाँ नहीं प्राप्त हुआ? कुत्रापि, कहीं भी। कुत्र अपि, कुत्रापि, कुत्रापि का अर्थ होता है कहीं भी। तो कुत्रापि का अर्थ हो गया कहीं भी। जलम न प्राप्नोत। अन्ते सह एकम घटम अपश्यत। अंत में वह एकम घटम अपश्यत, एक घड़ा देखा। घटे जलम आसीत। घटे मतलब घड़े में पानी था। कितना था? स्वल्पम, थोड़ा सा। स्वल्पम शब्द आ जाएगा उसके बाद। तो स्वल्पम का मतलब है थोड़ा सा पानी था। अब वो क्या करता है? अतः सह जलम असमर्थ अभवत, इसलिए वह पानी असमर्थ हो गया। असमर्थ होना किसमें असमर्थ हो गया? पानी पीने में, क्योंकि घड़े में पानी बहुत नीचे था और वहाँ तक कौवे की चोंच नहीं पहुँच पा रही थी। तो पातुम, पीने में, वह पानी पीने के लिए समर्थ नहीं हुआ, नहीं पी पाया पानी। और इसके बाद कहानी आगे बढ़ती है। वो क्या करता है ये बताया गया है। सह पाषाण से खंडानी, खंड का मतलब होता है टुकड़ा, सह मतलब वह, खंडानी मतलब टुकड़े, घटे अक्षिपत, घड़े में फेंका, अक्षिपत मतलब फेंका। तो क्या फेंका था वो? कंकड़, पाषाण से पत्थर, छोटे छोटे पत्थर। तो यहाँ पे उत्तर, यहाँ खाली जगह में लिखेंगे पाषाणस्य, पाषाणस्य।
खंडानी घटे अक्षिपत। एवं क्रमेण, और इस प्रकार इसी क्रम में घटस्य जलम ऊपरी आगच्छत, घड़े का पानी ऊपर आ गया। काकः जलम पीत्वा, कौवा जलम पीत्वा पानी पीकर अभवत हो गया। पानी पीकर उसे कैसा लगा होगा? वो बहुत खुश हुआ होगा और इसीलिए यहाँ पर संतुष्ट शब्द का प्रयोग किया गया है। संतुष्ट हो गया, उसकी प्यास बुझ गई। सह संतुष्टः अभवत। और अब परिश्रमेण एव, परिश्रम का अर्थ होता है मेहनत और परिश्रम एव, एव का अर्थ होता है ही, तो परिश्रम, परिश्रमेण एव, परिश्रम से ही कार्याणि, यहाँ पे कार्याणि शब्द आएगा। सिद्ध्यन्ति, सिद्ध्यन्ति का अर्थ होता है सिद्ध होते हैं, पूरे होते हैं। तो परिश्रम से ही कार्य पूरे होते हैं, न तो मनोरथैः, केवल मनोरथैः मन में सोचने से नहीं। जब तक हम परिश्रम नहीं करेंगे, कार्य को शुरू नहीं करेंगे, उसको पूरा नहीं करेंगे, तब तक पूरा नहीं होगा। बिना परिश्रम के कार्य पूरा नहीं होता है। तो यहाँ पर कार्याणि शब्द आएगा, कार्याणि। तो अंतिम खाली जगह में हम लोग कार्याणि शब्द का प्रयोग करेंगे और सभी बच्चे इन शब्दों को पूरा अनुच्छेद लिखकर और खाली जगह में लिखने के लिए जगह छोड़कर ये सारे शब्द एक एक खाली जगह में पूरे किए जाएंगे। तो यहाँ पे पूरे आठ, यहाँ पे हम लोगों ने एक छोड़ा है उपायम, पिपासिता हो गया, इतस्ततः, कुत्रापि और स्वल्पम, फिर पातुम, पातुम के बाद है उपायम। यहाँ पर उपायम आ जाएगा, ये लास्ट वाली लाइन में आएगा। उपायम हमने बोला था लेकिन लिखा नहीं है यहाँ पे, उपायम हो जाएगा यहाँ पे। और उपायम के बाद जो खाली जगह आ रहा है वहाँ पे पाषाणस्य हो जाएगा, पाषाणस्य। तो इसे इसी तरह से लिखना है। और फिर ऊपर ही आएगा, ऊपर कंकड़ डालने से क्या हुआ, जो पानी था वो ऊपर आ गया। तो एवं क्रमेण घटस्य जलम ऊपरी आगच्छत, ऊपर आ गया। और काकः जलम पीत्वा संतुष्टः अभवत्, संतुष्टः अभवत्। और कार्याणि, यहाँ पे कार्याणि शब्द आ जाएगा। इसको ऊपर लिख देते हैं ताकि सभी बच्चों को दिखाई दे। इसको यहाँ पे लिखते हैं। इसके बाद, इसके बाद जो है यहाँ पे लिखना है कार्याणि।
कार्याणि और फिर मनोरथई। अब सारे शब्दों का प्रयोग यहाँ पर हो गया है, मनोरथई। तो इस तरह से हम लोगों ने ये प्रश्न कहानी पूरा करो, कथाम पूर्यत। और अब हम लोग अंतिम प्रश्न करेंगे यहाँ पे, तत्सम शब्दान लिखत, तत्सम शब्द लिखो। तो इसमें उदाहरण दिया है सियार। उदाहरण वाला भी आप लोग को कॉपी में लिखना है क्योंकि वो भी पूछा जा सकता है। तो यथा सियार का श्रृगालह, तो तत्सम शब्द लिखना है। तद्भव जो है वो हिंदी में उसका रूप होता है, बदला हुआ रूप तत्सम का होता है। तो यहाँ पे संस्कृत पद जो है वो तत्सम है। तो सियार का श्रृगाला है, कौवा को क्या बोलेंगे? काकः। तो यहाँ पे हम लोग अब पूरा करने जा रहे हैं अंतिम प्रश्न, और अंतिम प्रश्न उत्तर है, उत्तर छः है और इसमें दिया हुआ है कौवा। तो कौवा को क्या कहेंगे? काकः। तत्सम इसका हो जाएगा काकः। और फिर है मक्खी मक्षिका, मक्खी का हो जाएगा मक्षिका। और फिर है यहाँ पे बंदर को वानरह कहते हैं, बंदर को वानरह कहा जाता है। और बगुला को बकह, ये बहुत बार आया है शब्द, सभी बच्चे सीख गए होंगे। बकह मतलब बगुला। और फिर है यहाँ पे चोंच और नाक, चोंच और एक है नाक। तो यहाँ पे चोंच जो है उसको चंचुह कहा जाता है, चंचुह, और नाक को नासिका कहते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोगों ने आज, आज हम लोगों ने पाठ सात का बकर से प्रतिकारः का सभी प्रश्न जितना भी दिया था अभ्यास में उन सबको हम लोगों ने पूरा कर लिया है। और आप भी अपने संस्कृत की कॉपी में इसे पूरा करेंगे। उम्मीद है सभी प्रश्न समझ में आए होंगे और बच्चे इसे अच्छे से करेंगे, अभ्यास करेंगे इसका। धन्यवाद।